नमस्कार बहुत स्वागत है आपका सावन का महिना सुरू हो चुका है और सावन के पूरे महिने भर यानि 30 डेज आगर सिब जी के अरधना करते हैं तो बहुत अच्छी बात नहीं कुछ समझ में आए तो एक लोटा जल अरपित करें लेकिन सिब जी को परसंद करने के लिए बिसेस मनो कामनाओं को पूर्तिक होने के लिए बिसेस तरह के पूस्प अरपित किये जाते हैं अगर सावन के महिने में आप समी के पूस्प भगवान सिब को अरपित करते हैं जो कि सबसे ज़्यादा प्रिय है समी का पुस्प एक लाख समी के फूलों से पूजा करने पर ब्यक्ति को मोख्च मिलती है लेकिन अगर आप एक भी समी का पुस्प अर्पित कर देते हैं तो यकीन मानिए जीवन के बहुत सारे कस्ट मिट जाते हैं धातूरे का फल पुस्प ये जो धातूरा होता है न ये आपके संतान प्राप्ती की मनोकामना को पूर्ण करता है और अगर संतान है तो फिर वो बहुत उन्नती करता है अगर संतान की इच्छा है संतान की मनोकामना है तो आप पती पतनी दोनों मिलकर या आप अकेले भी कर सक अगर धतूरे सिवलिंग पर अरपीद करें और लाल डंठल वाला धतूरा मिल जाए तो सबसे ज़्यादा उत्तमा ना जाता है सफेद वाला भी ठीक है लेकिन लाल वाला ज़्यादा अच्छा होता है अब बात करते हैं आग के पुस्प की सिप पुरान में कहा गया है पुछ की प्राप्ती होती है अब बात करते हैं हर सिंगार के पुस्प की हर सिंगार का पुस्प से अगर सिवलिंग का अभिसेख किया जाए तो जीवन में सुख सम्रिद्धी बढ़ जाता है आप अगर ओ विभाईत हैं और सावन के महने में अगर आप सिंगार की दुपःया पुस्प बड़ा ही निराला है इसका नाम बंदुक, के नाम से भी यह जाना जाता है लाख दुपरिया इसे सिप जी की पूजा करने से जीवन में कभी भी धन और आभूसन कीक्ष नहीं होसी यानी धन और बुसन की प्राप्ति होती शिंद जल्द ही प्रसंद होते सें कि यह अगस्ट का जार। तो आपका मान संत्स बर्टा है और इस ब्रफिर नीचे ऐसा माना जाता है अगस्त मुनी ने तपस्या की थी इसलिए इस पुस्प का विसेश महत्व है गुड़हल का पुस्प बहुत सारे लोग कहते हैं गुड़हल का पुस्प स्विलिंग पर नहीं चड़ाना चाहिए लेकिन ऐसा गलत है अगर आप सिबिलिंग पर गुड़हल का पुस्प सिवलिंग पर अर्पित करते हैं तब वैसे आप मा पारवती गनेश जी को भी गुड़ल का पुस्प अर्पित कर सकते हैं विसेश मनों कामनाओं की पूर्ती के लिए बेलपत्र बेलपत्र भगवान सिव को सबसे ज़्यादा प्री है और बेलपत्र चढ़ाने से ज सिवलिंग पर अर्पित की जाती है लेकिन तुलसी के पत्ते अर्पित नहीं किये जाते बेली के पुस्प बेली का पुस्प अर्पित करने से आप अगर बिवाह के इक्चुक हैं आपका बिवाह तै होता है और चमेली के पुस्प अर्पित करने से वाहन का सुख मिलता है ब्यक्ती दौलत मंद भी बनता है बात करते हैं दुर्वा की, दुर्वा एक प्रकार का घास है लेकिन दुर्वा अर्पित करने से जीवन में कभी भी खुसियों की गमी नहीं होती आपकी आयू भी लंबी होती है, स्वास समस्याएं दूर हो जाती है और लाश्ट में कनेर का पुस्प जो की सिवजी को बहुत प्री है कनेर का पुस्प अरपित करने से जीवन में कभी भी वस्त्र आभुसन की कमी नहीं रहती कमल का पुस्पु से अगर आप पूजा करें महादेब की सफेद कमल तो फिर जीवन में सुखों की बृद्धी होती रहती है सरेश्ट जीवन साथ ही मिलता है जीवन में सुख एस्वरे समृद्धी बढ़ता है कुटुम्ब बढ़ता है तो हम आपसे बिदा लेते हैं पसंदाय जानकारी तो लाइक कर सब्सक्राइब करें हर हर महादेव धरनिवाद